देहरादून से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, जहाँ पर दिल्ली दौरे पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी शाम को प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात करेंगे। CM धामी केदारनाथ में चल रहे पुनर्निर्माण कार्यों के संबंध में देंगे जानकारी। 5 नवंबर को केदारनाथ आ रहे हैं पीएम मोदी। केदारनाथ में चल रहे प्रथम चरण के कार्यों का लोकार्पण करेंगे पीएम। द्वितीय चरण के कार्यों की आधारशिला रखेंगे मोदी। आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का भी करेंगे अनावरण। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहाँ पर केदारनाथ के दर्शन करने के लिए 5 नवंबर को पीएम मोदी देहरादून पहुंचेंगे। दिल्ली दौरे पर खुद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी आ रहे हैं। शाम को प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात करेंगे CM धामी। केदारनाथ में चल रहे पुनर्निर्माण कार्यों के संबंध में देंगे जानकारी। 5 नवंबर को केदारनाथ आ रहे हैं पीएम मोदी। केदारनाथ में चल रहे प्रथम चरण के कार्यों का लोकार्पण करेंगे और साथ ही द्वितीय चरण के कार्यों की आधारशिला रखेंगे पीएम मोदी। आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का भी करेंगे अनावरण। आपको बताते चलें कि 2013 में आई आपदा के बाद शंकराचार्य जी की प्रतिमा काफी ज्यादा खंडित हो गई थी, जिसके बाद एक बार फिर से उनकी प्रतिमा बनाई गई है, जिसका अनावरण करेंगे पीएम मोदी। 5 नवंबर को उनका कार्यक्रम तय किया गया है। केदारनाथ पहुंचेंगे और वहां पर जो केदारनाथ का पुनर्निर्माण हो रहा है उसके प्रथम चरण के कार्यों का लोकार्पण करेंगे, तो वहीं द्वितीय चरण के कार्यों की आधारशिला रखेंगे मोदी। आज शाम मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी दिल्ली पहुंचेंगे। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता ज्ञानेंद्र तिवारी लाइव जुड़ चुके हैं। ज्ञानेंद्र, आज दिल्ली पहुंचेंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, इसके कई मायने निकाले जा रहे हैं, आपसे जानना चाहेंगे इसको लेकर क्या कुछ अपडेट्स।
देखिए, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी आज जिस तरीके से शाम दिल्ली के लिए रवाना होंगे, उसके ठीक पहले आज रुद्रप्रयाग पहुंचे हुए हैं। वहां दो कार्यक्रमों में वो हिस्सा ले रहे हैं और उसके बाद उत्तरकाशी का दौरा है, वहां भी दो कार्यक्रमों में वो मौजूद रहने वाले हैं। शाम पाँच बजे स्टेट प्लेन से वो दिल्ली के लिए रवाना होंगे।
हम्म।
दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनकी संभवतः मुलाकात की जो खबरें आ रही हैं कि प्रधानमंत्री से उनकी जो मुलाकात है वो रखी गई है। इसके अलावा कई केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात हो सकती है।
हम्म।
खासतौर पे अगर हम देखें नौ नवंबर को उत्तराखंड राज्य का स्थापना दिवस है दिवस है और ऐसे में कई केंद्रीय मंत्रियों के उत्तराखंड आने की जो संभावनाएं हैं वो जताई जा रही हैं।
हम्म।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी कई मंत्रियों को आमंत्रण दे सकते हैं 9 नवंबर को स्थापना दिवस के अवसर पर उत्तराखंड आने की कार्यक्रम में हिस्सा लेने के। राज्य के अंदर एक बड़ा कार्यक्रम किया जाता है स्थापना दिवस को लेके और ऐसे में उस दिन केंद्रीय मंत्री उत्तराखंड आ सकते हैं, इसको लेके आज वो न्योता देने पहुंच रहे हैं।
हम्म।
दूसरी तरफ 5 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदारनाथ आ रहे हैं और ऐसे में जो प्रो, ड्रीम प्रोजेक्ट है प्रधानमंत्री का, नरेंद्र मोदी का, केदारनाथ के पुनर्निर्माण कार्यों का, क्योंकि 2013 की आपदा के बाद जिस तरीके से लगातार उनकी देखरेख में वहां पुनर्निर्माण कार्यों का काम चल रहा है, मंदिर के आसपास जो काम चल रहे हैं, चाहे वो अलकनंदा नदी के किनारे घाट बनाने का हो या फिर अन्य प्रकार के कामकाज हो वहाँ के संवारने को लेके है।
हम्म।
प्रथम चरण का जो काम है वो लगभग पूरा हो चुका है और ऐसे में दूसरे चरण के जो काम है वो शुरू होने हैं। कई तरह के काम हुए हैं, चाहे वो गुफा गुफाएं बनाई गई हों ध्यान लगाने को लेके, पर्यटकों को आकर्षित करने को लेके, तमाम तरह के जो काम है वो केदारनाथ में हुए हैं।
हम्म।
और ऐसे में एक बार फिर प्रधानमंत्री वहां पहुंच रहे हैं।
हम्म।
और आज जिस तरीके से मुख्यमंत्री धामी,
जी बिल्कुल ज्ञानेंद्र, अपने ड्रीम प्रोजेक्ट का जायजा लेने के लिए 5 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदारनाथ पहुंचेंगे, तो ऐसे में आपसे जानना चाहेंगे कि अब तक कितना कार्य पूरा कर लिया गया है?
देखिए 2013 की जब आपदा आई थी उस दौरान जो केदार घाटी है काफी तबाही हुआ था और काफी जो नुकसान है मंदिर परिषद के आसपास देखने को मिला था।
हम्म।
ऐसे में जिस तरीके से 2014 में नरेंद्र मोदी की सरकार आई, उसके बाद से ही एक ड्रीम प्रोजेक्ट के रूप में प्रधानमंत्री की निगरानी में केदारनाथ के पुनर्निर्माण के जो काम है वो शुरू किए गए।
जी।
वर्तमान में प्रथम चरण के अंदर जिस तरीके से मंदिर परिषद के आसपास जो निर्माण के काम हैं वो देखने को मिले हैं और लगातार जिस तरीके से वहाँ कामकाज किए जा रहे हैं, चाहे अलकनंदा नदी के किनारे जो घाट के निर्माण किए गए हैं, इसके अलावा जो वहाँ पे कई हेलीपैड बनाए गए हैं, अलग-अलग हेलीपैड के निर्माण किए गए हैं।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा अगर हम देखें वहाँ पे जो गुफाएं हैं वो ध्यान गुफा बनाई गई हैं, जिसमें पिछली बार प्रधानमंत्री आए, खुद रात्रि में वहाँ पे ध्यान लगाया था उन्होंने, रात्रि जो विश्राम है वो गुफा में किया था। और ऐसे में जिस तरीके से वहाँ पे आदि गुरु शंकराचार्य की समाधि स्थल का जो निर्माण किया गया है, क्योंकि जो शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि केदारनाथ मंदिर का जो निर्माण है वो शंकराचार्य के द्वारा किया गया है, तो केदारनाथ मंदिर के पास ही शंकराचार्य की जो समाधि स्थल है आना, उसका अनावरण जो है वो प्रधानमंत्री के हाथों होना है।
हम्म।
तो ये तमाम ऐसे काम हैं जो वहाँ हो चुके हैं।
बिल्कुल।
दूसरी तरफ दूसरे चरण के जो काम हैं, हजारों करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है जो होना है, उसका कहीं ना कहीं शुरुआत करेंगे। यानी कि तकरीबन कई हजार करोड़ योजनाओं का जो लोकार्पण है और शिलान्यास है वो प्रधानमंत्री के हाथों 5 नवंबर को होने हैं। और ऐसे में मुख्यमंत्री धामी आज दिल्ली पहुंच रहे हैं और इसकी।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं सभी को इंतजार है 5 नवंबर का, जब केदारनाथ घाटी पहुंचेंगे पीएम मोदी और इस दौरान अपने ड्रीम प्रोजेक्ट को पूरा होते हुए देखेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए ज्ञानेंद्र।